दोस्तों आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं reliance industries लिमिटेड शेयर के बारे में। तो आज के दिन पे स्टॉक में थोड़ा सा माइल्ड गिरावट हुआ है। स्टॉक के अंदर एक अच्छा खासा ओपन देखने को मिला था स्टार्टिंग की ट्रेडिंग सेशन में, लेकिन उसके बाद स्टॉक के अंदर थोड़ा सा करेक्शन हुआ है। पिछले एक साल की बात करें, पिछले एक साल के अंदर स्टॉक ने बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल रहा है, लेकिन उसके बाद भी अगर आप देखेगा इस डाउन ट्रेंड के अंदर भी स्टॉक अभी तक एक अच्छा खासा सपोर्ट जोन तक आया नहीं है। अगर आप स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो तो मेरे ख्याल से आपको थोड़ा सा वेट कर लेना चाहिए, जो कि आगे आपको 2400 का लेवल देखने को मिल सकता है। एज ए स्विंग ट्रेड के लिए अगर आप अच्छा मौका ढूंढना चाहते हो। लेकिन उसके बावजूद भी स्टॉक के अंदर आगे के दिनों में क्वार्टरली रिजल्ट पेश होने वाला है। अगर क्वार्टरली रिजल्ट में अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है तो कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर का अच्छा खासा तेजी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे दोस्तों बात करें पिछले छः महीने की, तो छः महीने के अंदर स्टॉक ने एक सपोर्ट जोन के आसपास आ चुका है। जैसे कि इसी लेवल के ऊपर देखिएगा, स्टॉक के अंदर जो लेवल बनकर आता है 2400, उससे स्टॉक अगर नीचे निकलता है तो कहीं ना कहीं 2350 का लेवल देखने को मिल सकता है अगर स्टॉक के अंदर गिरावट होता है तो। नहीं तो अगर यहाँ से स्टॉक रिवर्सल लेता है, क्वार्टरली रिजल्ट में कंपनी अगर अच्छा परफॉर्मेंस करता है तो कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर अप अप देखने को मिल सकता है। तो ये बात भी आपको ध्यान पे रखिएगा। लेकिन टेक्निकली अगर हम बात करें डेली कैंडल पे दोस्तों स्टॉक एक सपोर्ट जोन पर खड़ा है, जैसे कि इसी लेवल के ऊपर आप देख सकते हैं एक सपोर्ट जोन के आसपास अभी खड़ा है। तो इसीलिए दोस्तों आगे अगर कंपनी के अंदर तेजी देखने को मिलता है तो कहीं ना कहीं 2500 का लेवल हमें देखने को मिल सकता है। तो इंटरडे के लिए इसमें आप फोकस में रख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों 20 जनवरी को कंपनी के अंदर क्वार्टर का रिजल्ट पेश होने वाला है और उसी दिन कैसा परफॉर्मेंस करता है उसके बाद डिसाइड करेंगे स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है या फिर अभी के लिए अवॉइड करना है। लेकिन फिलहाल में दोस्तों 15 मिनट कैंडल पर अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर अभी बेयरिश का ट्रेंड देखने को मिल रहा है। तो फिलहाल में दोस्तों स्टॉक यहाँ से ब्रेकआउट करने के बाद आपको 2500 का लेवल देखने को मिल सकता है। तो अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो मेरे ख्याल से अगर आप लॉन्ग टर्म होराइजन लेकर चलते हो तो बेझिझक इसमें आप इन्वेस्टमेंट कर, कर सकते हो।
तो
अगर कंपनी के अंदर अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलता है तो कहीं ना कहीं स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिल सकता है। अगर आप स्विंग ट्रेड के लिए और इंटरडे के लिए अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो तो थोड़ा सा आप क्वार्टरली रिजल्ट पेश हो जाने दीजिए, फिर उसके बाद डिसाइड करेंगे स्टॉक के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है या फिर अवॉइड करना है।
वेट कर लें।
तो आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं और एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।